नमस्कार। मुंबई के निकट माता बगलामुखी का भव्य मंदिर का निर्माण होने जा रहा है। माता बगलामुखी दस महाविद्या में से एक महाविद्या मानी जाती हैं। ये तुरंत इच्छा पूरी करने वाली, हर तरह का विवाद को नष्ट करने वाली, हर तरह के क्लेश को नष्ट करने वाली, पारिवारिक सुख को बढ़ाने वाली, सुख समृद्धि देने वाली माता मानी जाती है। इसलिए इस मंदिर के निर्माण में आपके सहयोग की आवश्यकता है। शुरुआत में ईंट और पत्थर के रूप में भी आप दान कर सकते हैं या आप किसी भी रूप में सहयोग कर सकते हैं और इनकम टैक्स की आयकर धारा ए टी जी के अंतर्गत छूट का लाभ ले सकते हैं। अगर आप सहयोग करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। नमस्कार। मुंबई के निकट वज्रेश्वरी में कामाख्या कामरूप साधना होने जा रही है। इसमें माता कामेश्वरी के सभी स्वरूपों के साथ भगवान उमानंद भैरव की उपासना भी की जाती है। ये साधना संतान प्राप्ति, मनपसंद साथी की प्राप्ति के लिए, साथ ही हर तरह का सुख ऐश्वर्य प्राप्त करने के लिए की जाती है। इनकी साधना से मनुष्य के सभी प्रकार के पाप नष्ट होकर मनोकामना पूर्ण होती है। इनकी कृपा से मनुष्य तेजी से तरक्की करता है, प्रचंड रूप से शत्रु पर विजय प्राप्त करता है, हर तरह के तंत्र के प्रभाव से मुक्ति मिलती है, पीठ पीछे से शत्रु अपना प्रभाव नहीं डाल पाते, सांसारिक जीवन में आने वाली सभी समस्या का समाधान होता है तथा चारों दिशाओं से धन की रुकावट को दूर कर शत्रु व तंत्र बाधाओं से आपकी सुरक्षा होती है। धन वृद्धि के स्रोत बढ़ने शुरू हो जाते हैं। नौकरी, व्यापार, दुकान धंधे में तरक्की के साथ विवाद, क्लेश नष्ट होकर पारिवारिक शांति मिलती है। इसमें भाग लेने के दो तरीके हैं। एक तो शिविर में आकर आप साधना में भाग ले सकते हैं, दूसरा आप ऑनलाइन भी भाग ले सकते हैं। अगर आप भाग लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से आप फॉर्म भर सकते हैं। नमस्कार, DivyaYoga Ashram की तरफ से आपका हार्दिक स्वागत है। आज चर्चा करेंगे श्रावण महीने में खास प्रकार के उपाय के बारे में। वैसे इस प्रयोग को श्रावण महीने में कभी भी कर सकते हैं या किसी भी बुधवार को ये प्रयोग किया जा सकता है। ये प्रयोग बहुत ही काम आता है। श्रावण महीने में लोग इंतजार करते हैं कि अगर उनको रिलेशनशिप के कोई प्रॉब्लम्स हैं, मनचाहा पार्टनर की तलाश है, तो लोग श्रावण महीने का इंतजार करते हैं। इसके अलावा आर्थिक अडचने हैं, धन की रुकावट है, नौकरी, धंधा, काम, व्यवसाय, बिजनेस में कुछ नुकसान हो रहा है या उससे रिलेटेड कोई नया काम आप करने जा रहे हैं और समझ में नहीं आ रहा कि कैसे करें, तो ये उपाय आपको करना चाहिए। यानी जो मैं उपाय आपको बताने जा रहा हूँ, ये उपाय करने के बाद आप अपने नए काम की शुरुआत करें या मनपसंद पार्टनर की तलाश में हैं तो मनपसंद पार्टनर की तलाश शुरू कर दें। लेकिन ये उपाय करने के बाद ये बहुत ही खास माना जाता है। महिलाओं के लिए श्रावण महीना बहुत शुभ माना जाता है मनपसंद पार्टनर की प्राप्ति के लिए। इसके अलावा कोई पार्टनरशिप में आप बिजनेस करने जा रहे हैं तो भी ये प्रयोग किया जा सकता है। बिजनेस में रुकावट आ रही है, किसी भी किस्म की रुकावट आ रही है, नौकरी में पदोन्नति नहीं हो पा रही है, तो ये प्रयोग बहुत खास माना जाता है। ये प्रयोग की खास बात यह है कि बहुत कम मेहनत करनी पड़ती है और आपको लाभ मिलता है। जैसे हम लोग कहते हैं ना कि डूबते को तिनके का सहारा बहुत होता है, उसी तरह की बात है कि आप मेहनत बहुत कर रहे हैं लेकिन उसके बदले में उतनी सफलता नहीं मिल रही है। तो हम लोग कहते हैं कि मेहनत उतनी ही करिए जितनी कि आप कर रहे हैं, इसके साथ में ये जो आध्यात्मिक कर्म है इसको जोड़ दीजिए, बस इतना आपको करना है। तो आपको ऐसा लगेगा कि बेनिफिट शुरू हुआ, क्योंकि श्रावण का मुहूर्त अगर चला गया तो सब मुहूर्त चला गया। तो आज का जो प्रयोग है वो है आपको एक रुपया, पाँच रुपया या दस रुपया का सिक्का लेना है और हल्दी का एक टुकड़ा लेना है। ये दो चीज़ों को लेना है। तो दो तो जो सिक्का है उसको पानी, कच्चे दूध पानी से आप धो लीजिए और हल्दी का एक टुकड़ा ले लीजिए और लेने के बाद अपने सामने तांबे की प्लेट या स्टील की प्लेट में उसको रख लीजिए, अपने सामने रखिए। घी का दीपक जलाइए। घी का दीपक का मुख जो होगा आपकी तरफ होगा। ब्लू ब्लैक कपड़े न पहने, ढीले ढाले वस्त्र पहनकर शांत कमरे में बैठ जाएं। जमीन पर बैठते हैं तो लाल कपड़ा बिछा लें। आप सोफे में बैठकर, कुर्सी में बैठकर भी कर सकते हैं, खाली बिस्तर में बैठकर नहीं कर सकते। तो अपने सामने प्लेट पर एक हल्दी का टुकड़ा और एक सिक्का, ये दो वस्तु अपने सामने रखें। दो वस्तु रखने के बाद एक प्रकार का दंत मुद्रा आती है। दंत मुद्रा ऐसे बनाया जाता है इस तरीके से, ये देख लीजिए, ये दंत मुद्रा है। ये भगवान गणेश की मुद्रा भी कही जाती है। भगवान गणेश की बहुत सी मुद्राएं हैं, अंकुश मुद्रा है, बहुत सी मुद्राएं हैं, लेकिन दंत मुद्रा लगाएं। दंत मुद्रा खाली ऐसे आपको रखना है इस तरीके से। आगे चक्र पर ध्यान देना है। आगे चक्र पर ध्यान देकर दस बारह प्राणायाम करें, यानी ऐसे।
फिर जोर से खींचें। इस तरीके से दस बार आप प्राणायाम करें। दस बार प्राणायाम करने के बाद यही मुद्रा लगाकर खास प्रकार का mantra ओम गम glaum हरिद्रे कार्य सिद्धये ह्ल्रीं क्लीं वौसट, ओम गम glaum हरिद्रे कार्य सिद्धये ह्ल्रीं क्लीं वौसट, ओम गम glaum हरिद्रे कार्य सिद्धये ह्ल्रीं क्लीं वौसट। मैं इस mantra को फिर से बोल रहा हूँ। ओम गम glaum हरिद्रे कार्य सिद्धये ह्ल्रीं क्लीं वौसट, ओम गम glaum हरिद्रे कार्य सिद्धये ह्ल्रीं क्लीं वौसट, ओम गम glaum हरिद्रे कार्य सिद्धये ह्ल्रीं क्लीं वौसट। तो बस ये मुद्रा लगाकर ये mantra का आपको जाप करना है। इसमें किसी माला की आवश्यकता नहीं होती क्योंकि आप मुद्रा लगाकर mantra का जाप करते हैं। ये और ये जो प्रयोग है ये आपको करीब करीब बीस मिनट से आधा घंटा एक घंटा तक जो भी आपको लगे, कम से कम बीस मिनट तक ये mantra का आपको जाप करना है। ये mantra का जब जाप हो जाता है तो उसके बाद जो हल्दी और सिक्का है इसको एक कपड़े में लपेट कर अपने तिजोरी में, गले में, पूजा घर में, अलमारी में, अपने ऑफिस में, दुकान में, जहाँ पर भी चाहें वहाँ पर आप इसको लाल कपड़े में लपेट कर रख देते हैं। इसकी खास बात यह है, इसमें भगवान गणेश का बीज mantra तो है ही है, माता बगलामुखी का भी बीज mantra है। भगवान गणेश का जो गम और glaum जो बीज mantra है भगवान गणेश का है, और माता बगलामुखी का hlreem बीज mantra है। ये दोनों जो शक्तियां हैं बहुत सफलता आपको देती हैं। आप शादी करने जा रहे हैं, मनपसंद पार्टनर की तलाश में हैं, तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो नहीं चाहते कि आप अपने जीवन में तरक्की करें। आप नौकरी व्यवसाय कर रहे हैं तो कुछ लोग नहीं चाहते हैं कि आप अपने बिजनेस में तरक्की करें। आप किसी नए कार्य की शुरुआत करने जा रहे हैं तो कुछ लोग नहीं चाहते हैं कि आप अपने कार्य में शुरू हो पाए, आपका कार्य सफल हो जाए। इसके लिए ये बहुत विशेष विधि मानी जाती है। कोई भी नए काम शुरू करने के पहले ये प्रयोग करना चाहिए। फिर ये माना जाता है कि ऐसा नहीं हो सकता कि आपका वो कार्य सफल ना हो। शादी ब्याह आप करने जा रहे हैं, बहुत से लोगों के मन में सांप लौटने शुरू हो जाते हैं कि आप शुभ कार्य करने जा रहे हैं, तो ये प्रयोग करना चाहिए। इसकी वजह से आपके कार्य में किसी की नज़र नहीं लगती। तो ये बहुत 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 काम आता है। ये प्रयोग आपको करना चाहिए कि भगवान गणेश के साथ बगलामुखी बीज mantra अगर जुड़ जाता है, दस गुना शक्ति बढ़ जाती है अपने आप। तो ये प्रयोग करें। इसके नियम अठारह वर्ष के कोई भी स्त्री पुरुष कर सकता है। मासिक धर्म में महिलाएं इसका उपयोग न करें और दक्षिण दिशा की तरफ इसका मुख करके करें। सूर्यास्त के बाद आप सुबह के समय कर सकते हैं, लेकिन सूर्यास्त के बाद इसका प्रभाव ज़्यादा होगा। सूर्यास्त का मतलब ये है साढ़े छः सात बजे के बाद से दस ग्यारह बारह बजे तक आप शुरू कर सकते हैं।
तो इस तरीके से ये करें। ब्लू और ब्लैक कपड़े ना पहने, इसमें एक बेहिसाब आपको लाभ मिले मिल जाएगा। दक्षिण दिशा की तरफ मुख करें और ब्रह्मचर्य का पालन करें। ये एक दिन का जो प्रयोग है, ब्रह्मचर्य का पालन करें। किस दिन कर सकते हैं? किसी भी बुधवार के दिन किया जा सकता है और श्रावण में किसी भी दिन किया जा सकता है। श्रावण में किसी भी दिन किया जा सकता है, कोई भी दिन, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, श्रावण महीने में कभी भी किया जा सकता है। लेकिन श्रावण खत्म हो जाए तो ये बुधवार के दिन करने वाला प्रयोग माना जाता है। तो खान पान की बात करते हैं तो उसमें फल, सलाद, साग सब्जियां, इनका सेवन ज़्यादा करें और नॉनवेज, मिर्च मसाले, खटाई, इनका सेवन ना करें। ये एक दिन का प्रयोग है, ये करें और ये करने के बाद किसी को फल या भोजन दान कर दें, पैसे दान ना करें। पैसे दान करना है तो मंदिर की दान पेटी में आप दान कर दें। तो ये प्रयोग करें और देखते ही देखते आपको लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। बस अगर लाभ मिलता है तो लोगों की बिना स्वार्थ के मदद करें। धन्यवाद।